हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स का एक और टॉपिक लेके आया हूँ। चैप्टर का नाम है Nurkse thesis on disguised unemployment और इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा नर्क्स ने क्या कहा है disguised unemployment के बारे में। लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से मैंने ये प्रिपेयर किया है, तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि इस चैप्टर के सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। तो आज हम करेंगे नर्क्स थ्योरी या थीसिस ऑन disguised unemployment. तो नर्क्स ने क्या कहा था disguised unemployment के बारे में, इसके बारे में लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से डिटेल में मैं डिस्कस करूंगा। In less developed countries more workers are engaged in farming operation than actually needed. तो वो कहते थे कि अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में disguised unemployment होती है, जितने फार्मिंग में बंदे चाहिए उससे ज्यादा लगे हुए हैं। The excess number of workers do not add anything to the farming output. जो फालतू बंदे लगे हुए हैं वो कोई काम तो करते नहीं। फॉर एग्जाम्पल फार्मिंग में आपको एक हज़ार बंदे चाहिए मगर फिफ्टीन हंड्रेड लगे हैं, तो जो फालतू के पाँच सौ बंदे लगे हैं वो दिखावे का काम कर रहे हैं मगर एक्चुअल आउटपुट में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे। सिंपल वर्ड्स में कि अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में disguised unemployment होती है। However these disguisedly unemployed people obtain their livelihood from agriculture itself. वो काम तो कोई करते नहीं मगर अपनी लाइवलीहुड कहाँ से लेते हैं? एग्रीकल्चर से ही। मतलब हिस्सेदारी वो पूरी ले रहे हैं मगर काम तो कर नहीं रहे। The possibility of savings in agricultural sector is exhausted when agriculture has to support a large number of disguised unemployed people. अब आप खुद सोचो, हजार बंदे जो काम कर रहे हैं जी जान लगा के, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उसकी उसकी जगह पे पंद्रह सौ बंदे लगे हैं, तो जो हजार बंदों ने कमाना था वो अब पंद्रह सौ बंदों में डिवाइड होएगा। जो हजार बंदों ने कमा के जो सेव करना था उनकी सेविंग्स में से किन की तनख्वाहें निकलेंगी? जो पाँच सौ के फालतू लगे हुए हैं, तो पाँच सौ फालतू बंदे लगे हैं। तो सिंपल वर्ड्स में जो सेविंग्स की कैपेसिटी है वो एग्जॉस्ट हो जाती है। ठीक है, जो असल में काम कर रहे हैं उनकी तनख्वाह ज्यादा होनी चाहिए थी, उनकी तनख्वाहें कट कुट के जो उन्होंने सेविंग करनी थी वो कट कुट के किन की तनख्वाह निकल रही है? जो फालतू के लोग लगे हुए हैं। Nurkse maintains that productive workers have to spend their prospective savings on the maintenance of their unproductive counterparts. तो नर्क्स का कहना था कि जो प्रोडक्टिव वर्कर्स हैं वो अपनी सेविंग्स और अपनी तनख्वाहों में से पैसे काट काट के अनप्रोडक्टिव वर्कर्स को दे रहे हैं जो डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड हैं, जिनको जो, जो काम ही नहीं कर रहे। ठीक है, these prospective savings are what Nurkse called disguised saving potential. तो उन्होंने, नर्क्स ने ये कहा था कि ये जो सेविंग्स है जिनमें में से दूसरों की तनख्वाह निकल रही है, जो वेले बैठे थे, जो दिखावे का काम कर रहे हैं, उनकी जो तनख्वाह निकल रही है, उसको डिस्गाइज्ड सेविंग पोटेंशियल कहा गया है। ठीक है, अब पैराग्राफ चेंज करके बोलूंगा।
नर्क्स के जो हैं, जो वर्ड्स हैं उनमें ये क्या क्या कहा गया है। According to Nurkse there is the possibility however of taking surplus workers away from land. तो वो कहते हैं कि ये पॉसिबिलिटी है कि जो सरप्लस वर्कर्स हैं उनको ज़मीन से दूर रख के, मतलब लैंड से दूर कर दिया जाए, and anything they could produce elsewhere would be a clear addition to the real national income. और अगर वो कहीं और कुछ भी प्रोड्यूस करते हैं किसी और सेक्टर में या किसी उस ज़मीन से निकाल के किसी और ज़मीन पे जिस पे काम नहीं चल रहा, तो जो भी वो बनाएंगे वो नेशनल इनकम में, रियल नेशनल इनकम में एड ऑन ही होगा, क्योंकि यहाँ कौन से वो वर्कर्स कोई काम कर रहे हैं। ठीक है। Next, the people withdrawn from agriculture are to be engaged in capital projects. जो वर्कर्स को एग्रीकल्चर से निकाला जाए, जो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड, डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड हैं, उन वर्कर्स को निकाल के कैपिटल प्रोजेक्ट्स पे लगाया जाए, कोई आ, कोई फैक्ट्री बनाई जाए, कोई रोड्स बनाई जाए, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए। ठीक है। Nurkse suggested that these people could be engaged in irrigation works, construction of roads and dams and other social overheads in the capital. Nurkse कहते थे ऐसे बंदों को निकाल के जो डिस्गाइजली अनएम्प्लॉयड हैं उनको इरिगेशन वर्क्स में, जो इरिगेशन के लिए कैनाल्स वगैरह बनते हैं उनकी कंस्ट्रक्शन में लगा दिया जाए, या फिर रोड्स डैम्स के लिए लगा दिया जाए, या अदर कोई सोशल ओवरहेड्स मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी कंट्री को चाहिए उसके लिए लगा दिया जाए। Their withdrawal from uh, will not their withdrawal will not affect the production in the agriculture sector as the marginal productivity of these workers are zero was zero there. तो ऐसे वर्कर्स को निकाल के एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन में गिरावट बिल्कुल नहीं आएगी, क्योंकि वो तो पहले ही कोई काम नहीं कर रहे थे, वेले बैठे थे। समझ गए बात। However, contribution to output by these workers when engaged in capital projects would add to total national product. और अगर वो वहां से निकल के कहीं और काम करेंगे तो कुछ ना कुछ तो काम करेंगे ही, तो कुछ ना कुछ तो नेशनल इनकम में एड ऑन होगा ही। All that is added to national product is the surplus generated on account of productive employment of the earlier unproductive workers. जो भी एडिशन होगा नेशनल इनकम में वो इस वजह से होगा क्योंकि जो वर्कर्स पहले अनप्रोडक्टिव थे अब वो कहीं ना कहीं और सेक्टर में जाके काम करके वो प्रोडक्टिव हो चुके हैं। However, two problems are confronted in this regard. But इसमें भी दो प्रॉब्लम्स खड़ी हो जाती हैं। कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है? सबसे पहली प्रॉब्लम आ जाती है नर्क्स के हिसाब से arrangement of finance. The basic problem is of providing food, clothing and shelter shelter to the people withdrawn from agriculture sector. Agriculture sector से जो डिस्गाइजली अनएम्प्लॉयड बंदे निकाले हैं और दूसरे सेक्टर में काम कराने के लिए भेज रहे हैं, उनको रोटी कपड़ा मकान की प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि जब वो विलेजेस में बैठे थे तब तो अपने घर में बैठे थे, मगर किसी और सेक्टर में जाके काम कराएंगे तो उनको रोटी कपड़ा मकान तो देना ही पड़ेगा ना। नर्क्स ने इसका भी एक इलाज निकाला है, मगर उसकी बुराई भी बाद में बहुत हुई थी, क्रिटिसिज्म में डिस्कस करूंगा। Nurkse is of the opinion that for these requirements these workers should should continue to depend Should continue to be dependent upon their rural counterparts as before. वो कहते थे कि इन रिक्वायरमेंट्स के लिए वो क्या करें, वो अपने रूरल काउंटर पार्ट्स जो विलेजेस में उनके रिश्तेदार या फैमिलीज हैं उन्हीं के ऊपर डिपेंड रहे, रोटी कपड़ा मकान उन्हीं से लेते रहे सारा खर्चा। समझ की बात है, इसको क्रिटिसाइज भी किया गया बाद में। They were being supported by their family members earlier too. तो मतलब पहले भी तो फैमिली मेंबर्स उनको सपोर्ट करते थे, तो अब भी अगर फैमिली मेंबर सपोर्ट कर देंगे तो क्या दिक्कत हो जाएगी, वो फालतू पैसा तो कमा ही रहे हैं ना, नेशनल इनकम तो बढ़ ही रही है। When they were disguisedly unemployed in the agriculture sector, basically जब वो, अ, डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड थे एग्रीकल्चर सेक्टर में, तब भी तो उनकी फैमिलीज उनको सपोर्ट कर रही थी ना, तो अभी भी कर लेंगे तो क्या दिक्कत हो जाएगी। नर्क्स कहते हैं अभी भी उन्हीं, उन्हीं को सपोर्ट करना चाहिए, बस जो एड ऑन वो काम कर रहे हैं उससे नेशनल इनकम बढ़ रही है। ठीक है, ये उनके व्यूज हैं, ये मेरे व्यूज नहीं है। आप मुझे बुराई या गालियां मत निकालना, क्योंकि बहुत बच्चे, अ, ये सोचते हैं कि मैं ऐसा कह रहा हूँ। ये मैं नर्क्स के थीसिस जो है वो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ठीक है, सेकंड प्रॉब्लम आ जाती है problem of tools. Provision of tools and implements to the people withdrawn from agriculture sector and engaged in public work programs, public works program is yet another problem. उनको टूल्स कौन मुहैया कराएगा, टूल्स कौन देगा, ये भी एक मेन प्रॉब्लम है। इसके लिए भी दो सजेशंस दी गई। Following suggestions may be offered in this context. इस कॉन्टेक्स्ट में दो सजेशंस दी गई। पहला जो सलाह दी कि-, किन्होंने, नर्क्स ने, कि use of labour intensive technology, कि भाई टूल्स की प्रॉब्लम है ना, लेबर इंटेंसिव तरीके से काम कर लो। लेबर इंटेंसिव टेक्निक क्या होता है, जिसमें लेबर का इस्तेमाल ज्यादा होता है और मशीन का कम। Those techniques should be used which are labour intensive, avoiding capital intensive techniques. भाई वो तो पहले ही, अ, अ, अनएम्प्लॉयड थे ना, डिस्गाइजली अनएम्प्लॉयड। अगर उनके सामने भी हमने लेबर इंटेंसिव टेक्निक ना लगाई, अ, ज़्यादा लेबर से ना काम कराया और मशीनों से काम कराया, तो होगा क्या, मशीनों से काम कराएंगे तो वहां पे भी अनएम्प्लॉय, अनएम्प्लॉयमेंट फैल सकती है। हमने बेसिकली जो फालतू के लेबर हैं उन्हीं को तो एडजस्ट करके फालतू काम करा के नेशनल इनकम बढ़ानी है ना। सेकंड आ जाता है use of simple tools. Disguisedly unemployed people when employed in capital projects should be provided only simple tools and implements that do not involve heavy capital expenditure. तो उनको सिंपल टूल्स प्रोवाइड करने चाहिए जिसमें फालतू का जो हैवी कैपिटल खर्चा है वो नहीं आएगा। These simple tools and implements can be arranged by workers themselves. ये जो छोटे-मोटे टूल्स हैं वो वर्कर्स अपने हाथ मतलब खुद ही, खुद ही अपने वो कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई खोदने के लिए कोई सामान ले आए या फिर कोई मिस्त्री अपना छोटा-मोटा ले आए, इस टाइप की चीज़ें जो छोटे-मोटे औजार हैं वो वर्कर्स खुद ही, अ, क्या कहते हैं अपना अरेंज कर लेंगे। कौन बोल रहा है ये? नर्क्स बोल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है above discussion makes it clear how disguised unemployment is a potential source of savings in underdeveloped countries. तो disguised unemployment जो है इससे ये एक important source of potential source of savings है अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में। अगर ये कहीं और निकल के काम करेंगे तो उससे क्या होगा, ये फालतू का पैसा कमाएंगे जो कि हमारे देश में सेविंग्स को एनकरेज कर सकता है, ऐसा नर्क्स का मानना था। ठीक है, this can be, uh, this can certainly add to the process of capital formation in these countries. इसकी वजह से Capital Formation या इन्वेस्टमेंट्स बढ़ेंगी। However, an essential precondition is that the remaining workers engaged in the family operations do not raise their consumption level. Necessary condition ये है कि जो फालतू के जो, अ, वर्कर्स जो विलेज से निकल के जो डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड हैं निकल के कैपिटल प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं, अब जो बाकी बचे हुए रह गए हैं रूरल एरियाज में वो अपनी कंजम्पशन ना बढ़ाएं। अगर वो अपनी कंजम्पशन बढ़ाएंगे तो उनको सपोर्ट कैसे करेंगे जो मतलब कैपिटल प्रोजेक्ट्स में गए हैं। They should continue to support their counterparts which are now working in capital projects with as much as share of food grains as before. तो वो जितना हिस्सा पहले उनको देते थे अभी भी उतना हिस्सा ही देते रहें। ये एक मेन कंडीशन है जिसको काफी क्रिटिसाइज किया गया है नर्क्स की थ्योरी में ही। ठीक है, नर्क्स की थ्योरी की जब क्रिटिसिज्म आई थी तो इसकी काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म हुई थी। अब एक और कंसेप्ट नर्क्स की थ्योरी में आता है, leakage from concealed saving potential. ये इस पे शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन आएगा आपको नर्क्स की थ्योरी का, तो अपने साथ ही साथ तो लिखना ही है। चलिए शुरू करते हैं। Saving potential in, uh, in disguised unemployed depends largely on the condition that the people working on family farms do not raise their consumption level even after some of their relatives are withdrawn from farming operation to be engaged elsewhere in the capital projects. Saving potential किस पे डिपेंड करता है? सेविंग पोटेंशियल इस पे डिपेंड करता है कि जो भी लोग रह गए हैं एग्रीकल्चर में वो अपना कंजम्पशन स्टैंडर्ड ना बढ़ाएं और वो अपने फैमिली मेंबर्स को जो वहां से फार्मिंग से निकल के कैपिटल प्रोजेक्ट्स में गए हैं उनकी सपोर्ट करते रहें। If this condition is not satisfied, chances of saving potential would reduce. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं रहती तो सेविंग पोटेंशियल जो है वो रिड्यूस हो सकती है, ऐसा नर्क्स का मानना था। As a matter of fact the saving potential is just the surplus of this food grain production. Basically यहाँ पे सेविंग पोटेंशियल को जो सरप्लस फूड प्रोडक्शन हो रही है उसी के साथ रिलेट किया गया है। However, as pointed out by Nurkse himself, there are various leakages in the saving potential. Nurkse ने कहा था कि सेविंग पोटेंशियल के अंदर काफी लीकेजेस हैं। कौन-कौन से हैं? These leakages set limits to the saving potential. ये लीकेजेस जो है रिस्ट्रिक्ट करते हैं सेविंग पोटेंशियल को। Nurkse point out the following leakages. कौन-कौन से लीकेजेस थे? Number one, when the remaining people working on the family farm raise their consumption after some of their counterparts are withdrawn from working elsewhere, a serious leakage erupts in the saving potential. तो उनका ये मानना था कि अगर जो वर्किंग पॉपुलेशन, जो एग्रीकल्चर पॉपुलेशन है, जो मतलब एग्रीकल्चर वर्कर्स हैं, उनमें में से कुछ वर्कर्स निकल जाते हैं और वो कैपिटल प्रोजेक्ट्स में जाते हैं, और जो एग्जिस्टिंग बच गए हैं, जो एग्रीकल्चर में एग्जिस्टिंग वर्कर्स बच गए हैं, अगर वो अपनी कंजम्पशन बढ़ा देते हैं तो फिर सेविंग पोटेंशियल में लीकेज आ सकती है। ठीक है, Nurkse is of the opinion that farmers live mostly at the subsistence level. कि नर्क्स वो कहते थे फार्मर्स ज्यादातर सबसिस्टेंस लेवल पे ही जीते हैं, वही उगाते हैं ज्यादातर जो उन्होंने खाना है। ठीक है, ज्यादा प्रॉफिटेबल काम नहीं कर पाते। Therefore there always remains the urge and the need to raise their living standard. तो हमेशा वो चाहते हैं कि हम सबसिस्टेंस स्टैंडर्ड से अपना स्टैंडर्ड बढ़ाएं और अपनी कंजम्पशन को थोड़ा अच्छा करें। And they do and they do it by consuming more food grains when they can. और उनका मानना था कि जब भी वो ज़्यादा फूड ग्रेन्स को कंज्यूम करना चाहें, अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाना चाहें, तो वो बढ़ाएंगे। Thus the share of workers transferred from agriculture sector generally does not reach them in full. तो सिंपल वर्ड्स में जो भी उनका जो शेयर ट्रांसफर होगा वो जितना पहले कर रहे थे उतना नहीं होगा। मतलब over the period of time उनकी कंजम्पशन स्टैंडर्ड बढ़ेंगी और जो भी वो अपने फैमिली मेंबर्स को कैपिटल प्रोजेक्ट्स में जो काम कर रहे हैं उनको जो ट्रांसफर कर पाते थे वो उतना ज़्यादा ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। तो ये था first point. Second point, yet another leakage erupts when the workers engaged in the capital projects also tend to raise their consumption level. दूसरी लीकेज तब भी हो सकती है जो वर्कर्स एग्रीकल्चर उसके अंदर काम कर रहे हैं कैपिटल प्रोजेक्ट्स के अंदर, वो भी अपना जो कंजम्पशन स्टैंडर्ड बढ़ा लेंगे। They expect to generate higher incomes while working on capital projects than on their family farms. वो सोचेंगे अब हम तो शहरों में आ गए हैं, हम कैपिटल प्रोजेक्ट्स में आ गए, हमारी तनख्वाहें बढ़ गई हैं, तो तनख्वाहें बढ़ने से हम अपना खर्चा भी बढ़ा लेते हैं, कारें कूरें ले लेंगे, आईफोन ले लेंगे, थोड़ा अपना हाई फाई स्टैंडर्ड कर लेंगे। तो अगर वो भी अपना स्टैंडर्ड बढ़ा लेंगे तो सेविंग पोटेंशियल में लीकेज हो जाएगी, ऐसा नर्क्स का मानना था। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है transporting the surplus food grains from the rural to the urban areas is another source of leakage in the saving potential. जब हम ट्रांसपोर्ट कर देंगे जो सरप्लस फूड ग्रेन्स है from rural to urban areas, अब आप ध्यान से सोचो अर्बन एरियाज में फूड ग्रेन्स की प्रोडक्शन तो नहीं होती ना, तो जो भी सरप्लस एग्रीकल्चर में बना हुआ है वो कहाँ जाता है, वो इंडस्ट्रियल सेक्टर में चला जाता है। इंडस्ट्रियल सेक्टर मतलब जो बाकी सेक्टर्स हैं वहां पे चला जाता है। ये भी एक सोर्स ऑफ लीकेज होगी according to Nurkse. It is in terms of transport cost of transferring food grains from the rural areas to urban areas. जब रूरल एरिया से अर्बन एरियाज में फूड ग्रेन्स जाएंगे तो उनकी ट्रांसपोर्टेशन भी लगेगी, और अगर ट्रांसपोर्टेशन लगेगी तो वो भी एक टाइप का खर्चा ही होगा जिससे सेविंग पोटेंशियल में लीकेज आएगी। ठीक है, in short, owing to these three types of leakages, the potential of savings is considerably reduced. इन तीन वजह से जो सेविंग का पोटेंशियल है वो रिड्यूस हो जाता है, नर्क्स का कहना था। ठीक है, capital formation through disguised unemployment is possible only when the surplus of food grains is fully transferred from the rural areas, areas to urban areas without involving any cost. Capital formation तभी अच्छे तरीके से काम करेगी जब रूरल एरिया से सारा का सारा सरप्लस ऑफ फूड ग्रेन्स या सरप्लस जो भी वो बनाते हैं वो सारा का सारा, अ, जो है अर्बन एरियाज में शिफ्ट हो जाए विदाउट एनी कॉस्ट, ठीक है। मगर असल जिंदगी में कॉस्टिंग तो होती ही है, इस वजह से प्रॉब्लम्स आती आती। अब उन्होंने क्या कहा था, solution for plugging the leakages, कि इन लीकेजेस को पूरा करने के लिए क्या किया जाए, इन लीकेजेस को, अ, ना होने से, लीकेजेस को से बचने के लिए क्या किया जाए। उन्होंने कुछ सॉल्यूशंस दिए थे जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। ये पूरा का पूरा क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से मैंने डिस्कस किया है। Following suggestions may be offered for plugging the leakages. तो नर्क्स ने फॉलोइंग सजेशंस दिए थे। सबसे पहला एग्रीकल्चरल टैक्सेशन। उन्होंने कहा था कि remaining people in the agriculture sector are likely to increase their consumption level following the withdrawal of some of their counterparts. तो जब भी उनके कुछ रिश्तेदार या फैमिली मेंबर्स निकल के जाते हैं शहरों में काम करने या कैपिटल प्रोजेक्ट्स में काम करने, तो जो बंदे एग्जिस्टिंग रह गए हैं उनकी जो कंजम्पशन है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो उसकी वजह से क्या करना पड़ेगा, the government can tax the surplus in terms of food grains and give the same to those engaged in the capital projects. तो नर्क्स का मानना था कि सरकार को उनके ऊपर टैक्स लगा देना चाहिए और जो भी टैक्स इकट्ठा किया गया है अमाउंट वो किसके ऊपर खर्च करना चाहिए, जो कैपिटल प्रोजेक्ट्स, अ, के अंदर काम कर रहे हैं उनके ऊपर खर्चा कर दे सरकार, ठीक है, और वही पास ऑन कर दे किनको, अ, जो कैपिटल सेक्टर में काम कर रहे हैं। However one may encounter various difficulties in execution of this plan. अब आपको पता है अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में ये इतनी आसान तो है नहीं कि सरकार एग्रीकल्चर पे टैक्स लगा दे, बल्कि एग्रीकल्चर इनकम में आ, इंडिया में तो कोई टैक्स ही नहीं है, तो उनको टैक्स लगाएगी तो बहुत हो हल्ला होगा, क्योंकि in, uh, India is still, uh, under developed country और स्लाइटली डेवलपिंग कंट्री। इस वजह से जो मोस्ट ऑफ द पीपल हैं वो एग्रीकल्चर सेक्टर में लगे हुए हैं, और अगर एग्रीकल्चर सेक्टर में लगे हुए हैं और उस पर टैक्स लगा दिया तो लोगों की हालत तो बद से बदतर हो जाएगी। सेकेंड है to collect the rent in the form of food grains. तो सरकार को जो लैंड रेवेन्यू या रेंट लेती हैं, जहाँ ज़मीनें दी हुई हैं सरकार ने अपनी किसानों को, तो वहाँ से, अ, फूड ग्रेन्स की टर्म्स में रेंट लिया जा सकता है। It may be suggested that the government collects rent in terms of food grains, but this also entails several difficulties. Food grains में कहाँ कहाँ सरकार रेंट इकट्ठा करती फिरेगी, और खुद सोचो इसमें ये भी डिफिकल्टी है कि एक बार रेंट इकट्ठा कर लिया उसको स्टोर कहाँ करेगी, वो फूड ग्रेन्स खराब हो गए फिर, समझ गए ना बात। नेक्स्ट है compulsory sale of surplus produce तो, अ, टू द गवर्नमेंट। मतलब ये भी एक तरीका है कि सरकार को, सरकार जबरदस्ती कहे जितना भी प्रोड्यूस बनाए मुझे बेचो, फिर जो सरप्लस बनाए वो मुझे बेचो, मैं आगे देखूँगी क्या करना है, ठीक है ना। ऐसा भी पॉसिबल नहीं है, मैं अपना माल ना बेचना चाहूँ सरकार को तो सरकार क्या करेगी, ठीक है ना।
The government may compel the farmers to sell their surplus produce at some fixed price. This method is fairly popular in less developed countries. For example, uh, minimum support price है ना, सरकार उस पर क्या कर लेती है, जो सरप्लस है वो कहती है मार्केट में बेचने से अच्छा मुझे बेच दो। ये भी एक मेथड नर्क्स ने बताया था। नेक्स्ट आ जाता है कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स। तो इसके अंदर क्या होता है, Professor Nurkse is of the opinion that there may remain certain lapses in the above stated various methods of plugging the leakages. उन्होंने कहा था जो अबव मेथड्स हैं इनमें प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। It is therefore essential that some additional savings are raised through other sources. तो वो कहते थे कि इन, अ, जो, अ, प्रीवियस थ्री पॉइंट्स हैं उसमें प्रॉब्लम्स हो सकती है, इसीलिए उन्होंने कहा था कि कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स होनी चाहिए, ऐसे मेथड्स लेके आओ जिससे सेविंग्स एनकरेज हों। These may include number one internal and domestic sources. तो क्या होना चाहिए, complementary savings may be raised through internal and domestic sources. Internal मतलब विद इन द कंट्री, ऐसे सोर्सेज क्रिएट करो जिससे सेविंग्स एनकरेज हों। Urban population may be expected to save more, जो शहरों में लोग हैं वो ज़्यादा सेव करें बाय रिड्यूसिंग देयर कंजम्पशन, उनकी कंजम्पशन रिड्यूस करें और सेविंग ज़्यादा करें। However it would be essential to know that in this context as to what are the consumption items on which expenditure can be reduced. तो इससे तो हमें ये प-, पता लगाना पड़ेगा कि कौन-कौन सी कंजम्पशन आइटम है जिससे कि, अ, कम करके, ज-, जो ना कंज्यूम करके या फालतू का खर्चा कम करके हम सेविंग्स को स-, अ, जो है एनकरेज कर सकते हैं। बट आपको पता है शहरों में इतना खर्चा होता है कि पिंडों से ज़्यादा शहरों में खर्चा होता है, विलेजेस से ज़्यादा शहरों में खर्चा है, और अगर शहरों में खर्चा ज़्यादा है तो कहाँ से सोर्स ऑफ सेविंग होगी। तो इस पॉइंट को भी हम बाद में क्रिटिसाइज करेंगे। If they can cut expenditure on food grains then the surplus food grain may be utilized to neutralize the loss through the leakages. तो ये कहा गया है नर्क्स ने कि वो अगर अपना फूड ग्रेन्स के ऊपर खर्चा कम कर दे तो जो भी फालतू फूड ग्रेन बचेगा उसको बेच के भी सरकार एक अच्छा खासा अमाउंट जो है निकाल सकती है। However, however if they can save only on items of luxuries and comforts, the problem of leakage may not be solved that easily. तो वो कहते हैं कि सिर्फ लग्जरीज और कंफर्ट्स की कंजम्पशन को कट डाउन नहीं करना पड़ेगा और कंजम्पशन को भी, जो फूड ग्रेन्स की कंजम्पशन है उसको भी कट डाउन करना पड़ेगा। सेकंड पॉइंट उन्होंने दिया था external sources. External sources may also be explored for additional savings. External sources में क्या आ जाता है, majority of the people being poor in less developed countries, domestic savings may not be forthcoming to the desired extent. Domestic savings इतनी ज्यादा नहीं है जितनी चाहिए होती है। Hence complementary savings may be raised through external sources. किस तरीके से? External assistance should be spent only on the purchase of food grains to be used by the people engaged in the capital projects. तो सिंपल वर्ड्स में जो भी एक्सटर्नल असिस्टेंस आ रही है, बाहर से लोन्स वगैरह आ रहे हैं, वो सिर्फ उन्हीं के ऊपर खर्च करने चाहिए जो लोग कैपिटल प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं और उनके खाने पीने के लिए फूड, शेल्टर, क्लोथिंग उसके ऊपर खर्च करने चाहिए, ठीक है। In short, according to Nurkse, in order to effectively exploit disguised unemployment as a source of savings, it is essential that some complementary savings are raised to compensate for inevitable leakages. तो वो कहते थे कि सेविंग पोटेंशियल में लीकेज तो आना ही आना है, उस सेविंग पोटेंशियल में लीकेज को ख़त्म करने के लिए हमें कुछ कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स ढूंढनी चाहिए ताकि जितनी सेविंग्स में लीकेज आ जाए उतनी एडिशनल सेविंग्स हो जाएंगी, तो इकोनॉमी पे जो है नेगेटिव असर नहीं पड़ेगा। समझ गए बात। अब इस थ्योरी की क्रिटिसिज्म क्या है, सिंपल वर्ड्स में मैंने लिखी है। Nurkse concealed saving potential hypothesis is criticized on the following grounds. Number one, leakages. Some economists are of the opinion that the success of Nurkse hypothesis depends upon the condition that there are no leakages from subsistence funds. तो ये, ये कहता है कि पूरी की पूरी कंडीशन ये कहती है कि नर्क्स के हाइपोथेसिस डिपेंड करते हैं उन कंडीशंस पे कि जो लीकेजेस हैं वो सबसिस्टेंस सेक्टर में नहीं है, but in, but this is practically not possible, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। Leakages are sometimes so vital that they are difficult to be plugged through domestic और एक्सटर्नल सोर्सेज। उसने कह दिया लीकेजेस होंगे और लीकेजेस होंगे उनको हम, अ, प्लग इन करने के लिए एक्स-, एक्स्ट्रा सोर्सेज बनाएंगे सेविंग्स के, कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स जनरेट करेंगे। ऐसा थोड़ी ना होता है कि अगर एक जगह से सेविंग नहीं कर पाए तो दूसरी जगह से सेविंग करेंगे। तो कुछ इकोनॉमिस्ट ने इन, इसको क्वेश्चन मार्क लगाया है। Next, difference in the nature of labourers. Nurkse does not distinguish between the farming workers and those working in the capital projects. उन्होंने कोई डिफरेंस ही नहीं क्रिएट किया। उन्होंने कहा जो आम फार्मर काम कर रहा है खेत में उसको निकालो और एकदम से प-, जो है कैपिटल प्रोजेक्ट में काम करा लो, ठीक है। While farming workers are generally unskilled and illiterate, those needed for capital projects are skilled and educated workers. तो एकदम से विलेज में काम करने वाला इंसान इतना पढ़ा लिखा स्किलफुल कैसे हो गया कि वो बड़े-बड़े कैपिटल प्रोजेक्ट्स में काम करने लग गया। Professor Kurihara is of the opinion that if unskilled and illiterate workers are such, uh, as such employed on the capital projects, there would hardly be any meaningful contribution to the process of capital formation. तो अगर इन्हीं लोगों को अगर हमने बड़े-बड़े कैपिटल प्रोजेक्ट्स में लगाया तो काम ही नहीं करेंगे, तो मीनिंगफुल प्रोडक्शन नहीं हो पाएगी, मीनिंगफुल इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो पाएंगी। समझ गई बात? ये प्रोफेसर कुरिहारा ने कहा था। Third point, identification of disguised unemployment is difficult. उन्होंने कहा था वो लोग जो डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड हैं उनको निकालो और शहरों में नौकरी दो, मगर कौन से बंदे डिस्गाइज्डली अनएम्प्लॉयड है ये तो पता लगाना मुश्किल होता है ना।
Professor Nurkse himself accepts that that uh, accepts it that it is very difficult to identify disguisedly unemployed people. Unless this is done, it is almost impossible to transfer the farming workers to the capital projects. जब हमें पता ही नहीं लगेगा कि disguised unemployment से कौन सफर कर रहा है तो कैसे निकाल के प्रोजेक्ट्स कैपिटल प्रोजेक्ट्स में भेजेंगे उनको। Increase in the level of consumption. According to Nurkse, disguised unemployment can be exploited as a source of potential savings only if the remaining workers on the farming uh, lands do not increase their consumption. उनका मानना था कि जो फालतू बंदे हैं, जो डिस्गाइजली अनएम्प्लॉयड हैं, उनको शहरों में भेज के काम कराया जा सकता है, बट जो एग्जिस्टिंग बंदे रह गए हैं फार्मिंग सेक्टर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में, वो अपनी कंजम्पशन ना बढ़ाएँ। ऐसा कैसे हो सकता है? However, this is not likely to be true in the view of subsistence level of consumption of these workers. Professor Nurkse himself agrees that working on capital projects, the rural migrants are not likely to maintain their old subsistence level of living. जो लोग शहरों में आ गए वो अपने ओल्ड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग थोड़े ना रखेंगे, वो तो थोड़े हाई फाई बन जाएँगे। उनका propensity to consume of these workers is expected to rise owing to several factors like उनके वेजेस बढ़ गए हैं, डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट है, उन्होंने शो ऑफ करना है, कार ले लेंगे, स्कूटर ले लेंगे, बाइक ले लेंगे, फोन्स ले लेंगे बढ़िया बढ़िया, तो उनके कंजम्पशन स्टैंडर्ड तो बढ़ेंगे, कम थोड़ी ना होंगे, तो सेविंग्स कहाँ से होंगी? Next point, difficulties in the mobility of labour. Labour इतना मोबाइल थोड़ी ना, कभी भी उठा के विलेज से आप ले जाओ, क्या कहते हैं, कैपिटल प्रोजेक्ट्स में। Nurkse hypothesis presupposes perfect mobility of labour. वो पहले ही मान के चल रहे हैं कि जो लेबर है वो परफेक्टली मोबाइल है, ठीक है। But workers may not leave for urban occupation owing to one reason और द अदर. ज्यादातर वर्कर्स अपने विलेजेस को छोड़ के, फैमिलीज को छोड़ के नहीं जाते। If the capital projects are located far from the rural areas, rural workers may not be willing to work on these projects just because of the distance factor. वो कहेंगे इतनी दूर जाएँ क्यों, समझ के बात, थोड़ा बहुत खा लेंगे, कम खा लेंगे, मगर फैमिली के साथ तो रहेंगे। Next, increase in population. Rising population is a stumbling block in the application of Nurkse theory. Rising population may aggravate the disguised unemployment. ये कह रहा है कि disguised unemployment के वर्कर्स को निकालो विलेजेस से और कैपिटल प्रोजेक्ट्स में भेजो, जो एग्जिस्टिंग रह गए उनमें भी तो पॉपुलेशन बढ़ रही है, समझ के बाद वो चीज़ तो बताई नहीं। लैक ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स, इसने कहा था कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स होनी चाहिए तभी जो सेविंग पोटेंशियल चलता रहेगा, मगर ऐसा भी नहीं होता। Saving potential through disguised unemployment can be effectively tapped only if there are some complementary savings in the system. वो कहता है सेविंग्स जो है उनमें लीकेज होती है, तो उसको फिर से बरकरार रखने के लिए कॉम्प्लीमेंट्री सेविंग्स करनी चाहिए। However, owing to low income levels, there may not be, uh, um, this may not be possible in less developed countries, क्योंकि वहाँ इनकम पहले से ही कम है, लोग अपनी इनकम का ज़्यादा हिस्सा खर्च कर देते हैं अ, किसके ऊपर, अपनी तनख्वाह का ज़्यादा हिस्सा खर्च कर देते हैं उसके ऊपर, क्या कहते हैं, कंजम्पशन स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए, सेविंग्स कहाँ से होंगी। External assistance is uncertain and therefore can not be relied upon. तो एक्सटर्नल असिस्टेंस हमें मिले नहीं मिले उसका कोई भरोसा नहीं है। Increase in prices, wages are to be paid to the migrant workers as and when they start working, but output from the capital projects flow only after some time lag. जैसे ही वर्कर्स निकल के, अ, फार्मिंग सेक्टर से, एग्रीकल्चर सेक्टर से निकल के कैपिटल सेक्टर में जाके काम करेंगे, जैसे काम करेंगे वैसे उनको तनख्वाहें देनी है, मगर कैपिटल सेक्टर से जो तनख्वाह आनी शुरू होती है, कैपिटल सेक्टर से जो आउटपुट बननी शुरू होती है, उसमें टाइम लग जाता है। Consequently demands, demand tends to exceed the available supply of goods in the market. इससे क्या होगा, तनख्वाह होगी और गुड्स बनेंगे नहीं, मतलब तनख्वाह हो जाएगी, डिमांड हो जाएगी और सप्लाई इतनी ज़्यादा रही नहीं, रहेगी नहीं, क्योंकि अभी तो टाइम लगेगा ना वो चीज़ को प्रोड्यूस करने में। This raises the price level, in turn owing to increase prices workers may demand increase wages, जिसकी वजह से प्राइसेस बढ़ सकते हैं और प्राइसेस बढ़ेंगे तो वो कहेंगे हमारी तनख्वाहें बढ़ाओ। नेक्स्ट आ जाता है technological neutrality. Concealed saving potential hypothesis also implies that the country can progress by maintaining technological neutrality. ये कहता है कि भाई पुरानी टेक्नोलॉजी यूज करो, लेबर इंटेंसिव से काम कराओ, सिंपल टूल से काम कराओ, ऐसा थोड़ी ना होता है, ठीक है ना। This fact, uh, the fact is that lot of expenditure is to be incurred by any nations, uh, for acquiring the latest technology. हर एक कंट्री चाहती है कि मैं बाहर से टेक्नोलॉजी मंगाऊं, टेक्नोलॉजी बनाऊं, मंगाऊं और अच्छा काम कराऊं, एफिशिएंट करूं। वो पुरानी टेक्नोलॉजी या लेबर इंटेंसिव या सिंपल टूल से थोड़ा ना काम करेगी, ठीक है ना। नेक्स्ट आ जाता है less productivity in agriculture. Some economists are of the opinion that in less developed countries primitive technology is used in agriculture sector which is highly labor intensive. If some workers are withdrawn from agriculture, output may suffer. तो कुछ लोगों का कहना यह है कि अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में पुराने तरीके से एग्रीकल्चर का काम किया जाता है और अगर कुछ वर्कर्स निकाल दिए जिनको कि नर्क्स कह रहे हैं कि Disguised Unemployment से सफ़र करते हैं, उनको निकाल दिया तो प्रोडक्शन कुछ ना कुछ कम हो जाएगी, क्योंकि मॉडर्न टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में कम से कम किया जाता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो please like, share and subscribe. इस चैप्टर के सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Take care, bye bye.